लो गाइस कैसे हैं आप सब आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं एकता स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल खानावन डिमान में आपके साथ मलाई कोफता की रेसिपी शेयर कर रहे हूं जो बहुत डिलिशियस होती है इसली आप इसको बना सकते है बस बनाते है समय कुछ बातों को ध्यान में रखना होगा और आम शूर आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगी रेस्पी एक बार जुरू ट्राय कीजिए अगे बनने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है जो भी चैनल पर नए है प्लीज चैनल को लाइक और सब् क्योंकि ग्रेवी को तैयार करना है ये किमिल सील ये ग्रीन चिली जिसको मैंने बीच से कट कर लिया था थोड़ा सा ये जिंजर जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है ये लेसन थोड़ा से सॉटे कर लेंगे सभी चीजों को इसके बाद में ये रफली चॉप अनियन है ये टू मीडियम साइज के अनियन थे इसको भी हलका सा भूनना है ये टमेटो है इसको भी मैंने डाल दिया है टमेटो की क्वांटिटी आप अपने गॉडिंग कमिया ज़्यादा कर सकते हैं थोड़ा सा सॉल्ट मैंने एड़ किया है जिससे कि ये बहुत जल्दी कुक हो जाएंगे अच्छे से मिक्स करके इसको तू त्री मिनिट के लिए कवर करके पका लेंगे मैंने इसको कवर कर दिया है एंद त्री मिनिट के बाद में देखिए ये अच्छे से बाइल हो चिके हैं और यहां पर मैंने गयस के फ्लेम को बंद कर दिया है और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं और तब तक चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर यह मैंने पनीर लिया है इसको ग्रेट कर लेंगे 250 ग्राम पनीर है इसको इस तरीके से देके मैंने ग्रेट कर लिया है और यह पटेटो लिया है जिसको मैंने बॉयल कर लिया था और इसको फ्रीज में रख दिया था दो तीन घंटे के लिए जिससे इसमें विलकुल माश्य नहीं रहा और इस तरीके से इसको भी मैश्य कर ल को मिक्स कर लेंगे यह दो महि्क mean को बढला यह जांदे से जाले मसाला इघार नुट जाया कम कम जुड़ी ET पाउर नीय तो अतवन पक्रणिट pävos पॉरदधर नियुुल यह मैंने एक स्पून डाला है एंड यह बेशन आप चाहे तो इसके जाए पर मैदा भी यूज़ कर सकते हैं आपके ऊपर है अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे इंग्टिडियन को और इसको इस तरीके से डो की फॉर्म मे लाना है अगर थोड़ा सा आपको कम लग रहा है तो तो आप एक-एक स्पून करके इसमें और भी डालते जा सकते है बेशन को और इस तरीके से आपको डो के फॉर्म मे लाना है इसको यह बढ़ गया और यह मैंने थोड़ा सा कैसे लिए फिलिंग के लिए इन यह थोड़ा सा सूखा आटा है और इसमे से इस तरीके से थोड़ और इस तरीके से आपको इसको पहलाना है और इसमें ये कैश्यू फिल कर देंगे और इसको इस तरीके से बन कर देंगे आप चाहें तो बिना फिलिंग के भी बना सकते हैं बद इससे बहुत टेस्ट आपका बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा गर्षेए मैं इसको फिल कर दियु इसतरी के से इसको कि अच्छे बाल बनाके इसको और सुखे आटे में डिप कर लेंगई इस तरीके से इसको रख देंगे और 5 मिनिट रखने के बाद में इसको फ्राइ करेंगे जो सूखा आठा लगा इसकी विज़े से तेल में डालने से क्या होगा ये फटेंगे नहीं इसलिए ये सूखे आठे में डिप करना जरूरी है इस तरीके से सारे जो भी कोफते बनाए है और बहुत ही आपको केरफली इनको सेखना है इसको डालने के बाद में आपको टू मिनिट तक टच बिलकुल नहीं करना है नहीं तो ये तूट सकते हैं और आपका जो गैस का फ्लेम है वो मीडियम होना चाहिए बहुत ज्यादा है और बहुत ज्यादा लो भी नहीं इसको बहुत ह्लकि उस्तरीके से कि कॉण पि Bakए बहुत मुलाएं बहुत ज्यादा ही सॉफंप बंते हैं तो आपको क्यर्पली लेए हैं निकाल नहींगे कि इसको निकाल ले रहे हूँ इसी तरीके से सारे कोक्ते के निकाल लेंगे इस तरीके से अब जो था उसका पेस्ट बना लिया है जो भी हमने त्यार किया था इसमें थोड़ा सा कैशी भी मैंने मिलाया था जिससे और भी जाधा अच्छा टेश्ट आएगा और मैं सबजी को बटर में बनाऊंगी आप चाहे तो देसी घी ले सकते हैं और कुछ भी यूज कर सकते हैं यह थोड़ा सा किमिंसील यह होल रेड चिली तेज पत्ता यह थोड़ा सा सिनमेन स्टिक यह प्लॉंग इलाइची और थोड़ी सी काली मिर्च थोड़ा साटे करने क के बाद में यह जो हमने प्यूरी बनाई थी इसको एड कर दिया है आप चाहे तो जो प्यूरी आपने बनाई उसको छान भी सकते हैं नहीं तो एक पाइन पेस्ट बनाएं तो ऐसे भी डाल सकते हैं आपके उपर है अच्छे से चलाएंगे इसको कि वाइल होने लगी है कि वाइल होने लगी है त्रूस्ट में टर्मरी पाउडर थोड़ा सा कूरींड पाउडर रचली पाउडर गरम-मसाला दिक्स कर लिए थोड़ा सा यह मैंने डाला है इसमे कस्मीरी रचली पाउडर आप चाहे तो डाली नहीं तो सकिप कर सकते हैं इससे बस जो ग्रेवी का करीब मलाई डाली है क्योंकि मलाई कोफता है तो मलाई थोड़ी ज्यादा क्वांटिटी मिलेंगी थोड़ी सी यह मैंने कासूरी मेती डाली है बहुत अच्छा टेश्ट आएगा इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे इसको थोड़ा सा मैंने यह सुगर टाला है हाफ स्पून अच्छे से बाइल होने लगी ही यहाँ पर मैं इसमें सॉल्ट एड़ कर दी हूं एस पर यू टेस्ट आप इसमें एड़ कर सकते हैं इसके बाद में इसको ग्रेवी को फाइब मिनट के लिए कबर करके कुक करेंगे और इसको अच्छे से हमें कुक करना है क्योंकि पहले ही ग्रेवी को तयार करना है जो देकिए पाइब मिनट के बाद में इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से हो रही है यह बिलकुल तयार है ग्रेवी हम इसी कंसिस्टेंसी में रखनी है और मैंने यह एड़ कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको जो कोपते हमने बनाए थे इसमें नहीं एड करेंगे नहीं तो वह पूरे टूर चाहेंगे इसके लिए मैंने किया है कोपते प्लेट में रख लिये हैं और गर्मा गर्म इसमें जो घ्रेवी बनाई है इसमें डालेंगे जिससे और यह बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है तो एब्सर्व कर लेंगे जो भी आपने ग्रेवी बनाई है तो आप भी ऐसे करके ही डालिए नहीं तो जो भी आपने महनद किये सब आपकी बेकार हो जाएगी आपको ऊपर से ग्रेवी को डालना है इसी तरीके से बहुत अच्छा टेश्ट आता है इसी तरीके से पूरी जो भी कोफते बनाए है उसको डिप कर देंगे ग्रेवी में इस तरीके से मलाई है उसे गानिक्स करूंगी इसमें थोड़ा ज्यादा सा मलाई डालूंगी थोड़ा सा ये कोरिंडर लीप्स इस तरीके से आप भी मलाई कोकता घर में बना सकते हैं आई होप आपको रेसिपी बहुत ज्यादा पसंद आई हो तो प्लीज दू सब्सक्राब मैं चनल थ तरीके से अपकर द्याते हैं तो लिए मोरा से बखन कर देचाँ झाल थाद लीज़ा हैं अब्सक्राइब येद्टाब तो झाल तो येद्टेमट तो जाल बहुत आई हैं अविंगें ठीज़ा हैं आई